नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। देखिए गाइस, Delhi Police Constable के एग्ज़ाम आपके चल रहे हैं और अभी तक जितनी भी शिफ्टों के एग्ज़ाम हुए हैं उन्हीं शिफ्टों के आधार पर हम लोग Reasoning के क्वेश्चन देखेंगे और जिनका आने वाले शिफ्टों में एग्ज़ाम लगा हुआ है वो लोग इस वीडियो को पूरा देखिएगा और जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, दर्पण को आकृति के दाईं ओर रखे जाने पर दी गई आकृति के सही दर्पण प्रतिबिंब का चयन करें। पहले आपकी प्रश्न आकृति ऐसी है और एक दर्पण रख दिया जाता है दाईं ओर, तो इसकी आकृति कैसा, इसका दर्पण प्रतिबिंब कैसा बनेगा? तो सबसे पहले एक बॉक्स बनाते हैं। देखिए दर्पण प्रतिबिंब में क्या होता है, जो लेफ्ट वाली चीज़ें होंगी वो राइट में चली जाएंगी, राइट वाली चीज़ें होंगी वो लेफ्ट में चली जाएंगी। सबसे पहले तो आपका ये फिगर बना हुआ है ऐसे करके, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ये इसको बना लेते हैं। ओके, तो ऐसे बना लेते हैं हम लोग, ऐसे फिर ऐसे, उसके बाद फिर ऐसे, फिर ऐसे, उसके बाद ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर इसके फिर ऊपर, ये इससे मिला दिया। ओके, तो ये बन गया। अब फिगर में आपका जो ब्लैक वाला पॉइंट है यहाँ पर ऊपर, ये वाला, तो इसका दर्पण प्रतिबिंब कैसा होगा? सेम वही जगह पर रहेगा आपका। ओके, सेम वही जगह पर। अब जो आपको अंदर ये सर्किल लग रहा है, ये ये भी हम लोग यहाँ बना लेते हैं। और ये जो ब्लैक वाला पॉइंट है सर्किल का, ये कहाँ चला जाएगा? दूसरी तरफ चला जाएगा। तो कर लेते हैं दूसरी तरफ। अब ये जो एरो है यहाँ पर, ये एरो की पोजीशन चेंज हो जाएगी, यहाँ पर आ जाएगा ऐसे। तो ये फिगर बन गया। तो ये फिगर कौन से ऑप्शन में बन रहा है? ऑप्शन बी में। Option B is right answer. Question जो है बहुत ही सिंपल सा है गाइस। एक कूट भाषा में यदि पार्टी को इसके रूप में लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में कैमरा को किस प्रकार लिखा जाएगा? तो पार्टी के अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, P R P A R T Y. Actual में इनके अल्फ़ाबेट कोड भी लिख लेते हैं। पी का अल्फ़ाबेट कोड होता है एक, ए का होता है एक, आर का होता है कितना अठारह, टी का कितना होता है बीस और वाई का होता है पच्चीस। ये जो नंबर मिले हैं सेम टू सेम जो कि क्वेश्चन में दिए गए हैं। तो यही तरीका हम लोग कैमरा के अल्फ़ाबेट कोड के साथ लगाएंगे। तो कैमरे के सबसे पहले अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं C A M E R A. इनके भी अल्फ़ाबेट कोड लिख लेते हैं। सी का कोड होता है तीन, ए का अल्फ़ाबेट कोड होता है एक, एम का अल्फ़ाबेट कोड होता है तेरह, ई का होता है पाँच, आर का होता है अट्ठारह और ए का होता है एक। ये जो नंबर मिले यही आपका आंसर हो जाएगा। और ये कौन से ऑप्शन में आ रहे हैं? ऑप्शन डी में।
Option D is right answer. अगला है निम्नलिखित में से कौन सा अक्षर समूह दी गई श्रृंखला को पूरा करने के लिए प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आएगा। यहाँ पर लगा हुआ है क्वेश्चन मार्क, यहाँ पर कौन से नंबर न, वो अल्फ़ाबेट आएंगे। सबसे पहले सभी के पहले पहले अल्फ़ाबेट उठा लेते हैं। के से बनाते हैं एन, के का अल्फ़ाबेट कोड होता है इलेवन, एन का होता है चौदह, ग्यारह से चौदह बना, कितना जोड़ा तीन। अब एन से बनाते हैं क्यू, क्यू का कोड होता है सत्रह, चौदह से सत्रह बना, कितना जोड़ा तीन, तो आगे भी तीन जोड़ेगा, सत्रह में तीन जोड़ेंगे तो बीस, बीस किसका होता है, टी का होता है, किसका होता है, टी का। पहला अल्फ़ाबेट हमें टी मिल गया जो कि ऑप्शन ए में नहीं है, ना ही ऑप्शन डी में है, लेकिन ऑप्शन बी और ऑप्शन सी में पहला अल्फ़ाबेट टी है, तो आपका ऑप्शन बी या ऑप्शन सी में से आपका एक आंसर होगा। अब सभी के दूसरे दूसरे अल्फ़ाबेट उठा लेते हैं। यू से बनाते हैं are, you का कोड कितना होता है इक्कीस, आर का होता है अठारह, इक्कीस से अठारह बना तीन घटा। आर से बनाते हैं ओ, ओ का होता है पंद्रह, अठारह से पंद्रह बना क्या हुआ तीन घटा, पीछे सभी में तीन तीन घटा तो आगे भी तीन घटेगा, पंद्रह में से तीन घटाते हैं तो आपका आ जाता है बारह, बारह किसका होता है एल का, तो दूसरा अल्फ़ाबेट हमें मिल गया एल जो कि ऑप्शन सी में नहीं है, लेकिन ऑप्शन बी में दूसरा अल्फ़ाबेट एल है। आगे करने की कोई ज़रूरत नहीं, option B is right answer. अगला है निम्न में से दी गई, निम्न में से कौन सी विकल्प आकृति नीचे दी गई आकृति में दर्शाए गए पैटर्न को पूरा करेगी। प्रश्न आकृति आपकी है, उत्तर आकृतियाँ भी दी गई हैं, तो कैसे करेंगे। सबसे पहले ये सर्किल पूरा कर लेते हैं, ओके, उसके बाद ये आयत पूरा कर लेते हैं और फिर ये वाली लाइन लाइन पूरी कर लेते हैं। उसके बाद अब ये वाला ब्लैक पॉइंट भी हम लोग पूरा कर लेते हैं। तो ये ब्लैक पॉइंट कैसा होगा, तो एक बीच में बिकड़ जाएगा और यहाँ पर ब्लैक पॉइंट हो जाएगा ऐसे। तो ये फिगर, इस बॉक्स का फिगर ऐसा बन गया आपका। तो ये कौन से ऑप्शन में आ रहा है, ऑप्शन सी में, option C is right answer. अगला जो क्वेश्चन है कथन निष्कर्ष का है। पहला कथन है सभी पोस्टर पैम्फलेट हैं, तो सारे पोस्टर क्या हो जाएंगे, पैम्फलेट हो जाएंगे। लिख लेते हैं पैम्फलेट। सभी लिफाफे पैम्फलेट हैं, तो सारे लिफाफे जो हो जाएंगे वो पैम्फलेट में समाहित हो जाएंगे। ऐसा आपका वेन डायग्राम बन जाएगा, ओके। अब आगे कहता है निष्कर्ष में सभी पैम्फलेट लिफाफे हैं, तो ऐसा हो ही नहीं सकता है, क्योंकि पैम्फलेट जो है वो आपका बड़ा हिस्सा है और पैम्फलेट में लिफाफे समाहित हैं। कुछ पैम्फलेट तो लिफाफे हो सकते हैं लेकिन सारे पैम्फलेट नहीं, तो पहला आपका गलत। दूसरा कहता है कुछ पैम्फलेट पोस्टर हैं, तो बिल्कुल सही, क्योंकि हम लोग अंदर से बाहर, अंदर से सॉरी बाहर से अंदर की ओर जा रहे हैं, तो कुछ वाला जो होता है वो सही हो जाता है। तो इसके लिए निष्कर्ष हो जाएगा ऑप्शन ए, अभी आगे एक और है निष्कर्ष, कुछ पोस्टर लिफाफे हैं। तो देखिए लिफाफे और पोस्टर का दूर दूर तक कोई संबंध नहीं, तो ये भी गलत। तो इसके लिए हो जाएगा आंसर ऑप्शन डी, केवल निष्कर्ष दो अनुसरण करता है, क्योंकि दूसरा वाला आपका सही हो जाएगा। अगला है दिए गए समीकरण को सही करने के लिए कौन सी दो संख्याओं को आपस में बदलना होगा। सबसे पहले तो देखिए ऐसा ऑप्शन लेना है जिसमें जिसको अप्लाई करने पर इक्वेशन को इक्वेशन के दोनों पक्ष बराबर हो जाए, मतलब इकतीस के बराबर आ जाए। तो इक्वेशन का हम लोग एल एच एस वाला पद लिख लेते हैं, पचपन प्लस बत्तीस माइनस चार into one into twelve plus सोलह डिवाइड बाई फोर। तो इसके लिए आंसर कौन सा हो जाएगा सुटेबल? ऑप्शन ए, सोलह की जगह बत्तीस, बत्तीस की जगह सोलह, तो पचपन बत्तीस की जगह क्या कर देंगे सोलह, फिर माइनस चार इंटू वन इंटू ट्वेल्व, फिर क्या है प्लस सोलह डिवाइड बाई फोर है तो सोलह की जगह बत्तीस कर देंगे, तो बत्तीस में divide by four. BODMAS rule के अकॉर्डिंग सबसे पहले छोटा कोष्टक सॉल्व करेंगे, जैसे कि ये वाला छोटा कोष्टक है, फिर दूसरा वाला है, आगे का ऐसे ही लिखा रहने देते हैं, पचपन प्लस सोलह माइनस चार इंटू, देखिए छोटा कोष्टक में क्या है वन इंटू बारह है, तो ये हो जाएगा चार इंटू बारह, फिर प्लस छोटा कोष्टक में क्या है बत्तीस डिवाइड बाई फोर, तो बत्तीस में चार का डिवाइड करेंगे तो चार अट्ठे बत्तीस हो गया आपका। अब बॉडमास रूल के अकॉर्डिंग मल्टीप्लाई वाला सॉल्व करेंगे तो पचपन प्लस सोलह बात चौक अड़तालीस, कितना आ जाएगा फोर्टी एट प्लस आठ। अब बॉडमास रूल के अकॉर्डिंग प्लस वाला सॉल्व करते हैं, पचपन और सोलह कितना होता है पैंसठ छः इकहत्तर और इकहत्तर आठ उन्यासी, उन्यासी में से अड़तालीस जाएगा तो कितना बचेगा, देखिए नौ में से आठ गया एक, सात में से चार गया तीन, कितना आ गया इकतीस, मतलब दोनों पक्ष आपके बराबर हो गए। तो option A is right answer. अगला है दिए गए समीकरण को सही करने के लिए कौन से दो चिन्हों को आपस में बदलना होगा। तो ऐसा ऑप्शन लेना है जिसको इक्वेशन में अप्लाई करने पर वो बीस के बराबर आ जाए। तो सबसे पहले इक्वेशन का एल एच एस वाला पद लिख लेते हैं, बायां पक्ष बावन प्लस चौंसठ माइनस सोलह डिवाइड बाई छत्तीस इंटू सिक्स। तो इसके लिए आंसर जो सुटेबल होगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, गुणा के जगह भाग और भाग की जगह गुणा कर देंगे। तो बावन प्लस चौंसठ माइनस सोलह भाग है, भाग की जगह गुणा और गुणा की जगह भाग। बॉडमास रूल के अकॉर्डिंग डिवाइड वाला सॉल्व करते हैं तो छत्तीस में छः का डिवाइड करते हैं तो बावन प्लस ये तो चौंसठ हो जाएगा माइनस सोलह, छत्तीस में छः का डिवाइड करेंगे तो मल्टीप्लाई छः आ जाएगा। ओके, छः चार छत्तीस। अब मल्टीप्लाई वाला सॉल्व करते हैं तो बावन प्लस चौंसठ सोलह छंग कितना हो जाएगा? छियानवे। अब प्लस वाला सॉल्व करते हैं। चौंसठ और बावन कितना होता है? तो छः ये हो जाएगा, छः पाँच ग्यारह, एक सौ सोलह में से छियानवे जाएगा तो आपका कितना बचेगा? बीस। दोनों पक्ष आपके बराबर हो गए तो option C is right answer. अगला उस विकल्प का चयन करें जिसका तीसरे अक्षर समूह के साथ वही संबंध है जो दूसरे अक्षर समूह का पहले अक्षर समूह से है। जो तरीका पहले से दूसरे बनने में लगेगा वही तरीका हम लोग आगे अप्लाई करेंगे। तो के एस जे से एम यू एल बनाते हैं। के एस जे, इनके अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं। के का होता है ग्यारह, एस का होता है उन्नीस, जे का होता है दस। इससे आपका क्या बन रहा है? एम यू एल। एम का होता है तेरह, यू का कितना होता है इक्कीस, एल का होता है बारह। ग्यारह से तेरह बना दो जुड़ा, उन्नीस से इक्कीस बना दो जुड़ा, दस से बारह बना दो जुड़ा, सभी में दो दो जुड़ रहा है। यही तरीका आर सी यू के लिए लगाएंगे। अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं आर सी यू. आर का कोड कितना होता है अठारह, सी का होता है तीन, क्यू का होता है इक्कीस, सभी में दो दो जोड़ देते हैं। अठारह में दो जोड़ा बीस आया, तीन में दो जोड़ेंगे तो आपका पाँच आ जाएगा, इक्कीस में दो जोड़ा तो आपका तेईस आ जाएगा। इनके अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं। बीस किसका होता है टी, पाँच होता है ई का, तेईस होता है डब्लू का, तो टी ई डब्लू आपका आंसर, तो option D is right answer. अगला है उस शब्द युग्म का चयन करें जिसके दोनों शब्दों के बीच वही संबंध है जो निम्नलिखित शब्द युग्म के दोनों शब्दों के बीच है। देखिए विषदार जो मेढक होता है वो उभयचर वर्ग में आता है, उसी प्रकार ऑप्शन डी आपका आंसर हो जाएगा। कछुआ जो है वो सरीसृप वर्ग में आता है। अगला, यदि एक कूट भाषा में अर्निंग को इसके रूप में लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में ऑडिबल को किस प्रकार लिखा जाएगा। अर्निंग के सारे अल्फ़ाबेट लिख, लिख लेते हैं हम लोग, E A R N I N G. इससे आपका क्या बनना है एस वी एफ और फिर ओ फिर एच ओ जे। तो हम लोग क्या करते हैं, तीन तीन के जोड़े बना लेते हैं और बीच वाला आपका इससे कनेक्ट कर देते हैं और ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं और बीच वाला ऐसे रहता है। फिर यहाँ पर आगे के तीन अल्फ़ाबेट क्रॉस मल्टीप्लाई बीच में ऐसे, तो आप कर लेते हैं। अब सबके अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं। ई का अल्फ़ाबेट कोड कितना होता है पाँच, ए का कितना होता है एक, आर का होता है अट्ठारह, एन का होता है चौदह, आई का होता है नौ, एन का होता है चौदह और जी का होता है सात। कलर को थोड़ा सा चेंज करते हैं गाइस।
हाँ, अब एस का कोड कितना होता है? उन्नीस, बी का होता है दो, एफ का होता है छः, ओ का होता है पंद्रह, एच का होता है आठ, ओ का होता है पंद्रह, जे का होता है दस। अब देखिए यहाँ पर हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे हैं, आर से एस बना रहे हैं, अठारह से उन्नीस बना रहे हैं, तो क्या हुआ? एक की वृद्धि हुई। अब बीच में देखिए ए से बी बना, एक से दो बना, क्या हुआ? एक की वृद्धि हुई। अब देखिए ई से एफ बनाया, मतलब पाँच से छः बनाया, क्या हुआ? एक की वृद्धि हुई। अब एन वाला देखिए, देखिए यहाँ बीच वाला चौदह से पंद्रह बना, तो यहाँ पर भी एक की वृद्धि हो रही है। अब देखिए यहाँ पर जी से एच बना रहे हैं, सात से आठ बन रहा है, तब भी आपकी एक की वृद्धि हो रही है। अब देखिए एन वाला, एन से ओ बन रहा है, चौदह से पंद्रह बन रहा है, तब भी आपकी एक की वृद्धि। और आई से जे बन रहा है, मतलब नौ से दस बन रहा है, तब भी आपकी एक की वृद्धि। सभी में एक एक की वृद्धि होती जा रही है। तो यही तरीका ऑडिबल के लिए लगाएंगे, कर लेते हैं। इस ऑडिबल के सबसे पहले सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, A U D I V L E. इनके अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं। ए का कोड होता है एक, यू का कितना होता है इक्कीस, डी का होता है चार, आई का होता है नौ, वी का होता है दो, एल का होता है बारह और ई का होता है पाँच। तीन दिन के जोड़े बनाएंगे स्टार्टिंग में और लास्ट में, बीच वाला आपका सेम रहेगा ऐसे। यहाँ देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई, बीच वाला सेम रहेगा, फिर यहाँ देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई, बीच वाला सेम। तो हम लोगों ने सभी में एक एक जोड़ा था ऊपर अर्निंग के लिए, तो यहाँ पर भी जोड़ेंगे एक, चार में एक जोड़ेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा पाँच। अब बीच में देखिए इक्कीस है, इक्कीस में एक जोड़ेंगे तो बाईस आ जाएगा। अब ए से आगे बनाना है तो एक जोड़ेंगे एक में तो दो आ जाएगा। अब बीच में नौ है तो नौ में एक जोड़ेंगे तो दस, दस आ जाएगा। अब देखिए ई का होता है पाँच, पाँच में एक जोड़ेंगे तो छः आ जाएगा। अब बीच में एल है, एल का होता है बारह, बारह में एक जोड़ेंगे तो तेरह। अब दो में एक जोड़ेंगे तो तीन। अब इनके अल्फ़ाबेट लिख देते हैं। पाँच किसका होता है? ई का। बाईस होता है वी का, दो होता है वी का, दस होता है जे का, छः होता है एफ का, तेरह होता है एम का, एम, और तीन होता है सी का। ये जो अल्फ़ाबेट मिले यही आपका आंसर हो जाएगा। और ये कौन से ऑप्शन में आ रहे हैं? ऑप्शन ए में। Option A is right answer. अगला, यदि एक कूट भाषा में डेवलप को इसके रूप में लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में इसको किस प्रकार लिखा जाएगा? तो डेवलप के सभी अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, D E V E L O P. Okay, इसको क्या लिखा जा रहा है? P O L E V E D. तो देखिए डेवलप के जो अल्फ़ाबेट है वो पीछे से पलट गए, आगे आ गए। ओ देखिए आगे आ गया, एल भी आ गया, ई भी आ गया, वी भी आ गया, फिर ई आ गया और पहला वाला लास्ट में चला गया। यही तरीका हम लोग आगे लगाएंगे जो पूछा गया है। तो सबसे पहले अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, S C R I double V L E. तो पीछे से अल्फ़ाबेट पलटते हैं, सबसे पहले ई आएगा, फिर एल आएगा, फिर डबल बी, फिर आएगा आई, फिर आएगा आर, फिर सी, फिर एस। ये जो अल्फ़ाबेट मिले यही आपका आंसर हो जाएगा। और ये कौन से ऑप्शन में आ रहे हैं, तो ये हो जाएगा option A, option A is right answer. अगला है उस विकल्प आकृति का चयन करें जिसमें आकृति एक्स उसके एक भाग के रूप में सन्निहित आकृति को घुमाने की अनुमति नहीं है। प्रश्न आकृति आपकी ये है और प्रश्न आकृति कौन सी उत्तर आकृति में समाहित है, ऑप्शन डी में। सबसे पहले देखिए ये वाला पोर्शन लेते हैं प्रश्न आकृति का, तो ये वाला पोर्शन किस में आ रहा है आपका, तो यहाँ देख सकते हैं ऐसे ऐसे ऐसे। अब देखिए ये वाली डॉटेड लाइन है, ये वाली ले लेते हैं, तो देखिए यहाँ पर ऐसे ऐसे, मतलब पूरी की पूरी आकृति ऑप्शन डी में मिल रही है, तो option D is right answer. अगला क्वेश्चन है उस समूह का चयन करें जिसमें दी गई संख्याओं के बीच वही संबंध है जो निम्नलिखित समूह की संख्याओं के बीच है। देखिए गाइस छियालीस, बानवे और उनहत्तर, इसमें क्या हो रहा है, तो दो का मल्टीप्लाई तेईस में हो रहा है और यहाँ पर चार का मल्टीप्लाई तेईस में हो रहा है और तीन का मल्टीप्लाई तेईस में हो रहा है। तो ऐसा ही एक ऑप्शन लेना है जिसमें दो, चार और तीन का मल्टीप्लाई हुआ हो, तो वो हो जाएगा ऑप्शन, ऑप्शन डी चौंतीस, अड़सठ और इक्यावन। तो देखिए यहाँ पर दो का मल्टीप्लाई सत्रह में हुआ, चार का मल्टीप्लाई सत्रह में हुआ और तीन का मल्टीप्लाई सत्रह में हुआ, तो ऑप्शन सेम हो गया, तो option D is right answer. अगला है निम्नलिखित में से कौन सी संख्या दी गई श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आएगी, यहाँ पर बताना है। पैंसठ से सड़सठ बनाया दो जोड़ा, सड़सठ से उनहत्तर बनाया दो जोड़ा और उनहत्तर से इक्यासी बनाया बारह जोड़ा और इक्यासी से तिरानवे बनाया कितना जोड़ा, बारह जोड़ा। अब आगे कौन सा नंबर आएगा, एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ यही वाला, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि क्या आ सकता है। ओके, अगला उस वर्ग सेट का चयन करें जो निम्न वेन आरेख द्वारा सर्वोत्तम ढंग से प्रदर्शित होता है, तो ऑप्शन सी देखिए बड़ा ही आ जाएगा, ऐसे बड़ाई का कुछ हिस्सा पुरुष में चला जाएगा और पुरुष का कुछ हिस्सा डॉक्टर में चला जाएगा। ओके, तो option C, option C is right answer. Okay, उस विकल्प का चयन करें जिसका तीसरी संख्या के साथ बाह्य संबंध है जो दूसरी संख्या का पहली संख्या से है। देखिए 10 से 1010 बनाते हैं, सबसे पहले 10 का क्यूब करते हैं और इसी 10 को इसमें से जोड़ देते हैं इसमें, तो कितना आ जाता है दस, एक हज़ार दस। यही तरीका लगाते हैं 11 के लिए, 11 का क्यूब करते हैं 1331 और इसी 11 को इसमें जोड़ देते हैं तो हमें क्या मिलता है 1342। Option A is right answer. अगला रचनात्मक का अभिनव से वही संबंध है जो स्पष्ट का है। देखिए रचनात्मक का जो पर्यायवाची होता है वो अभिनव होता है, तो स्पष्ट का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी पारदर्शी। ओके, अगला जो क्वेश्चन है कथन निष्कर्ष का है। पहला कथन है कुछ आभूषण हीरे हैं, तो आभूषण का कुछ हिस्सा हीरे में चला जाएगा। कुछ हीरे हार हैं, तो हीरे का कुछ हिस्सा हार में चला गया। और सभी हार अंगूठियां हैं, तो सारी अंगू हार क्या हो जाएंगी? अंगूठियां हो जाएंगी। अब देखिए निष्कर्ष है कुछ अंगूठियां हीरे हैं, तो बिल्कुल सही है, क्योंकि अंगूठी का कुछ हिस्सा हीरे में जा रहा है, तो पहला सही। और कुछ अंगूठियां हार हैं, बिल्कुल सही, क्योंकि अंगूठियों का कुछ हिस्सा हार में भी जा रहा है, दूसरा भी सही। कोई भी अंगूठी हीरा नहीं है, तो ऐसा हो ही नहीं सकता, तो तीसरा गलत। तो इसके लिए आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, निष्कर्ष एक और दो अनुसरण करते हैं। अगला, एक कूट भाषा में सिट्रस को अट्ठानवे इक्कीस चौवन लिखा जाता है, यू को तीन सौ पैंसठ लिखा जाता है। उसी कूट भाषा में श्योरिटी को किस प्रकार लिखा जाएगा? तो साइट्रस के सबसे पहले अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, C I T R U S. C का कोड क्या है? नौ, आई का कितना है? आठ, टी का कितना है? दो, आर का है एक, यू का है पाँच और एस का है चार। अब यू को क्या लिखा जा रहा है? यू के अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, वाई ओ यू. वाई का कोड है तीन, ओ का है छः और यू का है पाँच। तो हमें उसी कोड भाषा में श्योरिटी के बताने, तो श्योरिटी के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं। तो एस का कोड कितना है? यहाँ मिल रहा है चार, तो चार लिख दिया। यू का कितना मिल रहा है? पाँच, तो पाँच लिख दिया। आर का कितना मिल रहा है? एक, तो एक लिख दिया। आई का कितना मिल रहा है? आठ, तो आई का लिख दिया यहाँ पर आठ। टी की बारी, टी का कितना है? दो, दो लिख दिया। बाई का कितना है ऊपर? तीन, तो तीन लिख दिया। तो पैंतालीस अठारह तेईस, तो option B is right answer. अगला है, दी गई संख्या श्रृंखला में एक संख्या गलत है, गलत संख्या को पहचानिए। 120 के लिए क्या करते हैं? 11 का हम लोग स्क्वायर करते हैं और एक घटा देते हैं, तो हमें मिल जाता है 120। 143 के लिए 12 का स्क्वायर कर देते हैं और एक घटा देते हैं, तो हमें क्या मिल जाता है? 143। 168 के लिए तेरह का स्क्वायर करेंगे और एक हटा देंगे तो एक सौ अड़सठ मिल गया। दो सौ चौबीस के लिए पंद्रह का स्क्वायर करेंगे और एक घटा देंगे तो दो सौ चौबीस मिल जाएगा। तो यही तरीका सभी में लग रहा है। तेरह और पंद्रह के बीच कौन सी संख्या बची? चौदह। तो चौदह का स्क्वायर घटाएंगे करेंगे तो एक घटाएंगे तो एक सौ छियानवे में से एक जाएगा तो आएगा एक सौ पचानवे, लेकिन आ रहा है एक सौ छियानवे, तो गलत संख्या कौन सी हो जाएगी? एक सौ छियानवे। Option C is right answer. Guys आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद, आपका दिन शुभ।